हेलो स्टूडेंट्स, आज हम क्लास फिफ्थ की ईवीएस की बुक का chapter 16 who will do this work की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे। तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं। देखिए इस चैप्टर का मतलब है who will do this work, यानी कि यह काम कौन करेगा, यानी जो भी तरह के काम होते हैं वो कौन करेगा, जैसे कि झाड़ू लगाना या फिर क्लीनिंग, डस्टिंग, इस टाइप के काम कौन करेगा। ठीक है, नेक्स्ट है question number one, fill in the blanks. First है इसमें at Gandhi ji's ashram everyone had to do various types of works, यानी कि गांधी जी के आश्रम में सभी को तरह तरह के काम करने पड़ते थे, मतलब हर तरह के काम हर किसी को करने होते थे। नेक्स्ट है all types of works are doable and respectful, यानी कि हर तरह का काम डूएबल है, करने लायक है और रिस्पेक्टफुल है। ठीक है, सभी कामों को इज्जत मिलनी चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट है Gandhi ji used to say that every person should do all kinds of work, यानी कि गांधी जी हमेशा कहा करते थे कि हर व्यक्ति को हर प्रकार का काम करना चाहिए। नेक्स्ट है after India's freedom the constitution was prepared under the leadership of doctor Bhimrao Ambedkar, यानी कि इंडिया की फ्रीडम के बाद जो कॉन्स्टिट्यूशन है, संविधान है, उसको प्रिपेयर किया गया था किनकी लीडरशिप में, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी की। ठीक है, नेक्स्ट है question two, match the following, इसमें आपको मैचिंग करनी है। पहला है महात्मा गांधी, इसको किससे मैच करेंगे, फादर ऑफ द नेशन, उन्हें क्या कहा जाता था, राष्ट्रपिता, फादर ऑफ द नेशन। ठीक है, वैष्णव जन तो ये है गांधी जीज फेवरेट भजन। ठीक है, नेक्स्ट है गांधी जीज आश्रम साबरमती गुजरात। ठीक है, कहाँ पर है ये, साबरमती गुजरात में। Question number three, answer the following questions. Who was doctor Bhimrao Ambedkar? Doctor Bhimrao Ambedkar कौन थे? Doctor Bhimrao Ramji Ambedkar, popularly known as Baba Saheb Ambedkar, was a jurist, social reformer and politician. He is also known as the father of Indian Constitution. जो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे उन्हें बाबा साहब अंबेडकर के नाम से भी जाना जाता है और वो एक सोशल रिफॉर्मर थे, यानी कि जो समाज सुधारक होते हैं, पॉलिटिशियन यानी कि राजनीतिज्ञ। ठीक है, और नेक्स्ट है, और उन्हें जो संविधान है, father of the Indian constitution, संविधान का जो पिता भी कहा जाता है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन जो है उसका। नेक्स्ट है Gandhi ji used to say every person should do every kind of work. Explain your understanding of this statement. यानी कि गांधी जी हमेशा कहा करते थे कि सभी को हर तरह का काम करना चाहिए। तो इसके बारे में आपको इसे, आपको इससे क्या समझ आया है वो लिखना है। ठीक है, if everyone will start doing all kinds of work then no work will be considered low or disrespectful. इसका मतलब ये है कि अगर हर कोई हर तरह का काम करेगा तो किसी भी काम को छोटा या डिसरिस्पेक्टफुल, कम इज्जत वाला जो काम है, कम रिस्पेक्ट वाला काम है, वो नहीं माना जाएगा। ठीक है, इसका मतलब सभी को हर तरह के काम करने चाहिए।
और किसी भी काम को छोटा या बड़ा नहीं समझना चाहिए। नेक्स्ट है name some great people who have worked hard to treat everyone equal, यानी कि इसमें आपको कुछ ग्रेट पीपल के नेम लिखने हैं जिन्होंने बहुत ही ज़्यादा हार्ड वर्क किया है सभी को इक्वली ट्रीट करने के लिए, बराबर समानता मिलने के लिए, ठीक है। तो इसमें है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर और महात्मा गांधी जी, ठीक है। नेक्स्ट है what work is done by man and women in your family. आपको यहाँ पर आपके घर में मैन और वीमेन के द्वारा जो भी काम किए जाते हैं आपकी फैमिली में वो आपको लिखने हैं। तो मैंने यहाँ पर जनरल वे में लिख दिया है man office work, all outside work, some household work, यानी कि मैन जो है वो ज़्यादातर ऑफिस वर्क करते हैं, बाहर के काम करते हैं और कुछ घर के काम करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट विमेन है all household work and office work, कुछ विमेन ऑफिस वर्क भी करती हैं और सारे घर के काम भी करती हैं, ठीक है। नेक्स्ट है एक्टिविटी है आपकी talk to your family members and friends, find out about various jobs done by the people, make a list of these jobs. यहाँ पर आपको अपनी फैमिली मेम्बर्स और फ्रेंड्स से बात करनी है और तरह-तरह की जॉब्स जो कि लोगों द्वारा की जाती हैं उनकी एक लिस्ट बनानी है। तो मैंने यहाँ पर एक लिस्ट बनाई है, जैसे farmer, doctor, teacher, painter, mason, carpenter, soldier, household worker, nurse, policeman, ठीक है, इस टाइप के काम लोग करते हैं। नेक्स्ट है write the names of five jobs which you would like to do and five jobs which you do not like, ठीक है। तो इसमें यह है कि आपको पांच जॉब वो लिखनी है जिन्हें आप करना चाहेंगे और पांच जॉब वो लिखनी है जिन्हें आप करना नहीं चाहेंगे, करना पसंद नहीं करेंगे। तो इसमें jobs you would like to do में मैंने लिखा है doctor, teacher, cricketer, soldier, chef, ठीक है, इस टाइप की जॉब्स हो गई हैं, ठीक है। और jobs you would not like to do यहाँ पर मैंने लिख दिया है जैसे पेंटर, पेंटिंग काम नहीं करना चाहेंगे, और आप कुछ भी लिख सकते हैं जो काम आप ना करना चाहें, ठीक है। आप अपनी मर्ज़ी से लिख सकते हैं कि आपको कुछ जो भी करना पसंद नहीं है वो काम आप अपनी मर्ज़ी से लिख सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर मैंने ऐसे ही जनरली लिखा है, और आप अगर जिन जॉब्स को करना पसंद करते हैं उनको आप इस वाले कॉलम में लिख सकते हैं, ठीक है बच्चों। ओके बच्चों, थैंक यू.